YouTube का इस्तेमाल आजकल सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए ही नहीं किया जाता है। आजकल YouTube का इस्तेमाल बहुत सारे कामों के लिए किया जा सकता है। अगर आप कोई रेसिपी सीखना चाहते हो खाना बनाने की, तो वहाँ पर आप YouTube पे जाकर उसको सर्च कर सकते हो और वहाँ से आपको ढेरों रिजल्ट्स मिल जाएंगे और आप ये चीज़ों को भी सीख सकते हो। कोई साइंस प्रोजेक्ट है जिस पे आपको हेल्प चाहिए तो आप YouTube पे जाके आप वो भी सर्च कर सकते हो। ऑनलाइन आप पढ़ाई करना चाहते हो तो ढेरों ऐसे YouTube चैनल्स अवेलेबल हैं जहाँ पर रहकर आप पढ़ाई कर सकते हो। इसका मतलब ये है कि YouTube का इस्तेमाल आजकल सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पज़ पे नहीं, इसके अलावा भी और भी कई लर्निंग मेथड्स के लिए किया जाता है। कई बार हमें ज़रूरत ये पड़ती है कि हम YouTube videos को अपने memory कार्ड में सेव करना चाहते हैं, but there is no direct option in the YouTube application. Application में ऐसा कोई डायरेक्टली मेथड नहीं है जहाँ से आप कोई भी वीडियो ऐसे सेव कर लें ताकि वो आपके mobile फ़ोन पे, आपके memory कार्ड पे शो करना स्टार्ट कर दे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे कैसे आप अपने YouTube का कोई भी वीडियो उसको सेव कर सकते हैं ताकि वो अपने mobile फ़ोन पे आपके स्टार्ट शो करना स्टार्ट कर दे, ताकि जब भी आप चाहें उस वीडियो को आप देख पाएँ। तो हाय, this is Aamir, और चलिए करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट और देखते हैं उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। वैसे तो ढेरों ऐसे एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं जो आपको ये चीज़ें अवेलेबल कराते हैं कि आप उनका इस्तेमाल करके आप कोई भी YouTube वीडियो को आप डाउनलोड करके उसे आप अपने memory कार्ड में, अपने फ़ोन में आप स्टोर कर सकते हो। लेकिन मैं जिस एप्लीकेशन की बात कर रहा हूँ, ये एप्लीकेशन सिर्फ और सिर्फ YouTube के वीडियोस के लिए ही नहीं है, इसका इस्तेमाल आप और भी ढेरों चीज़ों के लिए कर सकते हो। जी हाँ, इस एप्लीकेशन को हमें डाउनलोड करने के लिए करना क्या है, उसके लिए सबसे पहले आप कर लीजिए ये कि आप किसी भी वेब ब्राउज़र को कर लीजिए ओपन। डायरेक्टली अगर आप प्ले स्टोर पे जाके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की कोशिश करेंगे तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। तो आप अपना वेब ब्राउज़र ओपन करिए। वेब ब्राउज़र ओपन करने के बाद वहाँ पर आप डाल लीजिए विडमेट। डाल के आप सर्च करेंगे, आपको ढेरों सर्च रिजल्ट्स आएंगे। वहाँ पे जो आपको ये रिजल्ट दिख रहा है इस पर आप इसको कर लीजिए डाउनलोड। डाउनलोड करके आप इसको कर लेंगे इंस्टॉल। जैसे ही आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे, इंस्टॉलेशन के बाद अब यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप किसी भी गाने की ऑडियो फाइल, वीडियो फाइल, आप जो भी चाहें, कोई मूवी डाउनलोड करना है, कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, सारे के सारे आप विडमेट एप्लीकेशन का इंस्टॉल करते हुए आप इसके बाद इसका कर पाएंगे। अगर आप चाहें तो विडमेट एप्लीकेशन में YouTube पे जाके आप वहाँ पे लॉगिन भी कर सकते हैं और जैसे आप YouTube एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं वैसे ही आप same to same VidMate application को भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर पूरे के पूरे वीडियो आपको YouTube के फीचर्स तो मिल ही जाएंगे, साथ ही साथ आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिलेंगे जो कि सिर्फ और सिर्फ विडमेट पे अवेलेबल हैं। यहाँ पे आप जा करके किसी भी वीडियो फाइल पे आप हिट करेंगे, हिट करके अगर आपको करना है उसको डाउनलोड, तो आपको वहाँ पे डाउनलोड बटन दिख जाएगा। आप करना क्या है, आपको डाउनलोड बटन पे जैसे ही आप हिट करोगे, हिट करने के बाद आपसे पूछेगा रेजोल्यूशन, क्या आप किस रेजोल्यूशन पे उसकी वीडियो फाइल या फिर आप ऑडियो फाइल भी डाउनलोड कर सकते हो। तो ऑडियो फाइल डाउनलोड करनी है तो आप ऑडियो फाइल पे वहाँ पर M P three, M P four वहाँ पे ऑप्शंस दिए होंगे, आप उनमें से कोई भी एक सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको वीडियो फाइल डाउनलोड करनी है तो वीडियो फाइल पे आप यहाँ पे नीचे रेजोल्यूशंस होंगे कि आपको किस रेशियो पे 144 या आप टू 240 या फिर आप 720 या 1080 जिस भी रेजोल्यूशन में अगर वो वीडियो अवेलेबल है तो आप वहाँ पे सेलेक्ट करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। एक तो हो गई नंबर। अगला क्या है, यहाँ पर एक और बेनिफिट ये भी है कि अगर आप चाहें तो कोई मूवी भी डाउनलोड कर सकते हैं। सर्च बॉक्स में आपको टाइप कर देना है मूवी का नाम। मूवी का नाम टाइप करने के बाद आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद नीचे आपको वहाँ पर ढेरों ऑप्शंस दिखेंगे। वहाँ पे YouTube all videos, YouTube movies, songs, ऐसे आपको ऑप्शंस दिखेंगे। वहाँ पे मूवी पे आपको हिट करना है और कर देना है सर्च। जैसे आप सर्च करेंगे आपको मूवी दिख जाएगी। अगर अभी आपके पास वहाँ पर अवेलेबल है तो ये दिख जाएगी, नहीं तो फिर आपको बहुत जल्द आगे चल के भी मिल जाएगा। तो वहाँ से आप हिट करके उस मूवी को डायरेक्टली आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करना है तो सेम प्रोसेस फॉलो करनी है। सर्च बॉक्स सर्च बॉक्स में ही आपको एप्लीकेशन का नाम टाइप करके सर्च देना है सर्च, और वहाँ से आपको सेलेक्ट करना है आप एप्लीकेशन। और जैसे आप सर्च करेंगे आपको एप्लीकेशन मिल जाएगा, वहाँ से आप क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन एक है, यहाँ पर आपको यूट्यूब के वीडियोस को डाउनलोड करने की फैसिलिटी तो मिलती ही मिलती है, साथ ही साथ और भी ढेरों चीज़ों को आप कर सकते हो इस एप्लीकेशन की सहायता से। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत जल्द हम फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखिए। Bye bye, take.